सोनपुर मेले की रौनक शाम धलने के साथ ही बढ़ते हुए दिखाई देती है और हाजिपुर वेश्व प्रशदु पशु मेला हरियर छेतर सोनपुर मेला जैसे छतर मेला के नाम से भी जाना जाता है यह आस्था परंपरा आधुनिक्ता वा लोक संस्कृती को अपने दामन में धामे हुए हैं समय के साथ साथ सोनपुर मेला धीरे धीरे अपनी समापती की और बढ़ रहा है लेकिन इसकी भवयता और रौनक में जरा से भी कमी नहीं आई है और रोजाना लाखो लोग घूमने आ रहे हैं यहां की हर चीज लोगों को अपनी और आकर श्रिप करती दिखती है सोनपुर मेला की ड्रॉन से लिए गया तस्वीरे मेले की भवयता की कहानी वया कर रही है यह मेला अब अंतिन पड़ाओं में है लेकिन मेला की चमक काफी बढ़ी वी है प्रति दिन लगभग एक से डेल लाक लोग यहां आते हैं लोग मेला घूमते हैं और यहां पर तरतर के जूले थाइलेंसार थाइलेंचूला और मचली टनल चेरिया बाजार घोड़ा बाजा मौत ककुआ, सरकस और भरत सरकार और बिहार सरकार की बहुत साधी प्रशनी लगी हुई है यह मेला अतिहास के पन्नों में दर्च है हालाकि अब यह मेला धीर धीर सिमट रहा है लेकिन इस बार मेला मेलग भग अब तक 30 लाख लोग आ चुके हैं और बाबा हरियर नात मंद सिर्कि सोनपुर में यजतित है जोकि लोक आस्था का एक बहुत चर्चित फिर्थ सल है और सोनपुर में ही गजगराकी प्रपिमास्थापित है यह पुराने कथाओ में भी उलेखित है शाम धलते ही सोनपुर मेले की रोणक और निखर जाती है और इशिया के सबसे बड़े पशु मेला के रूप में प्रसिद सोनपूर मेला के कई रूप है सुबह से देर रात तक मेले में लोगों की चहल पहल बनी रहती है शाम धलने के बाद मेले की रौनक को जादा ही निखर जाती है शाम ढलने के बाद सुनपुर मेला पर आधुनिक्ता का रंग चढ़ जाता है। हर और जगमगाती रंगी लाइटों से की गई आकर्शक सजावाट लोगों को अपनी और काफी आकर्शित करती है। अलग-अलग तरक स्टॉल भी लोगों को अपनी और ध्यान खीच रहे हैं। स्वही रफधार नहीं।